भाई बहुत टाइम हो गया था इस मिट्ठू को दिखाए हुए, और इसके देखना अभी भी एक ही काम है, बस ये काटने को पीछे भागता है, काटता रहता है। ये देखो अभी भी काट रहा है। ओए मिट्ठू क्या बात है, इतना टाइम हो गया हमारे पास इसको यार 1 साल होने वाला है और अभी भी इसकी दोस्ती नहीं हुई है हमारे से। अगर ये बाहर बैठा हो ना, इधर बैठा हो या बाहर वैसे फर्श पे फिर रहा हो, तब तो भाई ये नहीं काटता, आसानी से भाई हाथ पर आ जाता है, वरना ऐसे तो बहुत ज़्यादा काटता है।
Asslam-o-Alikum everybody, क्या हाल चाल है सबकी? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे। तो यार बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था, जो हमारा मिट्ठू था वो मैंने भाई वीडियो में नहीं दिखाया। वैसे तो मैं उसको रोज़ सुबह टाइम ऊपर लेकर आता हूँ और यहाँ पर लाकर भाई धूप में रख देता हूँ, क्योंकि धूप यार उसके लिए भी बहुत ज़रूरी है। तो मैं उसको लेकर आता हूँ ऊपर और लाकर पानी उसको रख देता हूँ और वो भाई बहुत अच्छे से नहाता है। और साथ ही यहाँ पर मैं अपने Pets वगैरह को खोल देता हूँ और अभी भाई सबसे पहले अपना चूज़ों को खोल देता हूँ। और देख रहे हो मुर्गी कैसे भाई जंप लगा रही है, बहुत ज़्यादा यार ये बाहर आने का इनका दिल करता है। खाया पिया ये फुल इन्होंने होता है, लेकिन भाई जो बाहर आने का इनका दिल करता है ना, ये देखो भाई कैसे भागे भागे जाएंगे और सीधा जाना है इन्होंने फीड के पास। और अभी इनके पास यहाँ पर कोई फीड वगैरह नहीं डली हुई। और माशाल्लाह से भाई जो मैं इनके लिए ग्रोथ फीड लेकर आया हूँ वो मैं इनको एक टाइम लाजमी खिलाता हूँ, या सुबह टाइम या शाम टाइम, दिन में एक दफ़ा मैं इनको लाजमी से देता हूँ। मैं जल्दी से ज़रा इनको फीड ला कर डालता हूँ। ये चेक करो यार मेरे पीछे पीछे कैसे आ रहे हैं, मेरे पास फीड है और ये सारे देख रहे हो कैसे भागे भागे आ रहे हैं। और फीमेल के काम चेक करो कैसे जंप कर रही है। करते इनको भाई बहुत ज़्यादा भूख लगी हुई है। और ये चेक करें भाई यहाँ पर टोटली इनको फीड डाल दी है। करते हैं कि भाई हमारी देसियों ने अंडा दिया या नहीं दिया। सुबह का तो अभी तक कोई इसने अंडा नहीं दिया था। और अब देख लेते हैं भाई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और बाहर नहीं जाना, बाहर नहीं जाना, बाहर वो मुर्गी और उसके बच्चे ना भाई ना आप लोगों ने जाके तंग करना है, लड़ना शुरू कर देते हो। और यहाँ पर यार अभी तक तो कोई अंडा वगैरह नहीं दिया है, लेकिन खैर इन्होंने अंडे देना शुरू कर दिए हैं और काफ़ी सारे इनके अंडे हो गए, मैं दिखाता हूँ आपको भी।
माशाल्लाह से यार हमारी मुर्गियों के काफ़ी सारे अंडे जमा हो चुके हैं। इधर से देसी वालों ने भी 4 या 5 अंडे दे दिए हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। और साथ ही साथ हमारी चुटकू जलेबी का एक अंडा है और भाई हमारी Aseel Murgi ने 6-7 अंडे दे दिए, तो काफ़ी सारे अंडे हो गए हैं। और ये मुर्गी पता नहीं भाई अभी कब जाकर कुड़क होगी, तो ऐसे भाई मुर्गी भी कुड़क ना हो और जो हमारे अंडे हैं वो भी ख़राब हो जाएँ। तो बेहतर है कि भाई हम जल्द अज़ जल्द incubator बना लें। तो मैंने पता क्या सोचा है कि भाई आज ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, आज सबसे पहले दोबारा से अपना incubator बनाते हैं। हमने पहले जो incubator बनाया था वो थोड़ा सा ख़राब हो गया, लेकिन अब दोबारा भाई नए सिरे से incubator बनाते हैं और सारे के सारे अंडे भाई incubator में रख देते हैं। और यहाँ पर हमारी चुटकू जलेबी ने कोई अंडा वगैरह नहीं दिया है, खैर कोई बात नहीं यार। और माशाल्लाह से हमारे पांचों के पांचों चूज़े बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और ये भी बाहर आने के लिए कर रहे हैं, एक दफ़ा ये खा लें पी लें फिर उसके बाद इनको बाहर खोलेंगे। और साथ ही भाई रैबिट्स को भी देख लेते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ये हमारे रैबिट्स के काम चेक करो भाई, पानी पीने की ट्राई कर रहे हैं, पानी इनके पास भी रखा होता है और साथ ही भाई इनको बाहर रख देते हैं। और इनको यार नया घर बहुत ज़्यादा पसंद आया, सारा टाइम ही अपने इस नए वाले घर के अंदर ही बैठे रहते हैं, जाएंगे बाहर आएंगे, जाएंगे बाहर आएंगे। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द भाई हमें ये गुड न्यूज़ दे देंगे। तो यहाँ पर भाई मैं सारे के सारे अंडे जमा करता रहता हूँ। और ये यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7, ये 7 के 7 अंडे Aseel Murgi के हैं, ये एक हमारा चुटकू जलेबी का है और वो 4 अंडे जो हैं वो देसी मुर्गियों के अंडे हैं। माशाल्लाह से यार इतने ज़्यादा अंडे हो चुके हैं। अब जल्दी जल्दी से बस आज ही incubator बनाते हैं और ये सारे के सारे अंडों को फिर incubator में रखते हैं। तो अब टाइम वेस्ट नहीं करते, सबसे पहले incubator बनाना शुरू करते हैं।
तो यहाँ पर ये incubator हमारा पहले वाला बना हुआ है और पता नहीं इसके अंदर क्या इशू हुआ है जिस वजह से यार इसके अंदर अभी मुझे जो लगता है थोड़ी सी हीट अभी एडजस्ट नहीं हो पा रही है। तो आज हम बनाने वाले हैं एक नया incubator और उसके लिए भाई हम क्या करेंगे कि यहाँ पर ये सारा कुछ जो इसका लगा हुआ है, ये यहाँ पर ये जो बल्ब लगा हुआ है ये भी यहाँ से उतार लेंगे और ये कंट्रोलर लगा हुआ है, ये कंट्रोलर आपको किसी भी शॉप से मिल जाएगा, इलेक्ट्रिक स्टोर से आपको मिल सकता है और ये 1202 है I think, तो ये आपको मिल जाएगा। और इसका भाई बहुत इजी सिंपल सा फंक्शन है। ये तीन बटन इसके जो लगे हुए हैं इनसे भाई आप इसका कंट्रोलर की जो हीट सेंसी है वो एडजस्ट करोगे और फिर उसके बाद इसको यहाँ पर बस एडजस्ट कर देना है। और इसको यहाँ पर फिक्स किया हुआ है और लगाया हुआ है। और ये इसका भाई कंट्रोलर होता है, सेंसर होता है, जो इसको भाई हम अंदर की तरफ ऐसे छोड़ देते हैं जो हीट को मेंटेन करता है। और अगर जैसी हीट जो गिवन टेम्परेचर जो होता है, यहाँ पर हम जो टेम्परेचर सेट करते हैं कंट्रोलर पर, उससे ऊपर जाएगा तो भाई लाइट ऑफ हो जाएगी और जब कम होगा तो जो लाइट है ये ऑन हो जाएगी। तो अभी ये सारा कुछ उतारते हैं और नया incubator बनाते हैं। अभी भाई हमने एक न्यू पेंट वाली बाल्टी ले ली है, ये किसी में भी आप बना सकते हैं, किसी भी डब्बे के अंदर, कार्टून के अंदर। तो मैंने ये पेंट वाली बाल्टी सी ले ली है और इसके अंदर अब बनाना शुरू करते हैं। पहले भी उसी में बनाया हुआ है और ये इसके नीचे यहाँ पर छोटे छोटे से सुराख निकाले थे, तो ये यहाँ पर हमने जाली लगाई ना, तो उसके बाद से मुझे लगता है कि इसके अंदर हीट सही मेंटेन नहीं हो रही। तो ये एक न्यू बाल्टी ले ली है और अब इसके अंदर हम क्या करेंगे कि ऊपर की तरफ जिधर ये साइड पर बल्ब लगा हुआ है, अब हम इसके ऊपर की तरफ बल्ब लगाएंगे ढक्कन के अंदर और बाकी सारा फिर same to same as it is controller वगैरह लगाते हैं इसको। और अब जल्दी जल्दी बस काम शुरू करते हैं। बहुत ज़्यादा टाइम बाद भाई ये होल निकाल लिया और इसका भी बेनिफिट क्या है कि जो बल्ब है, और ये मैं इसका दिखाता हूँ, ये होल्डर जो है, ये होल्डर को हम यहाँ पर यूँ करके लगाएंगे ऐसे और ये इधर से यूँ बाहर की तरफ आ जाएगा और जो बल्ब होगा वो टोटली भाई एग्जैक्ट पूरा का पूरा बाल्टी के अंदर हमारे फिट आ जाएगा ऊपर की तरफ से, और ताकि सारे के सारे अंडों को अच्छे से हीट लगे। अब यहाँ पर मैं ये सारी चीज़ों को एडजस्ट करता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। हाँ तो भाई ये एक हमारा कंप्लीट सर्किट है जिसमें ये हमारे पास एक बल्ब लग गया है, यहाँ पर एक कंट्रोलर लग गया है और ये बाकी सारी की सारी भाई ग्लू गन का कमाल है। ये ग्लू गन जो थी हमारे पास, ये सारी की सारी भाई ग्लू से हमने चिपका दिया इसको अच्छे से। और ये सारा का सारा सर्किट इस बार हमने ये जो ढक्कन है ना, बाल्टी का जो ढक्कन है, इसके ऊपर की तरफ कर दिया टोटली। और अब इंशाल्लाह भाई उम्मीद तो है कि इसको चलना भी चाहिए और इंशाल्लाह बस अभी इसको चलाना शुरू करते हैं। तो भाई फाइनली हमारा incubator रेडी हो गया है और ये स्विच वगैरह भी लगा दिया, सब ट्राई करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ये देखें भाई फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो incubator है वो रेडी हो चुका है। हमारा भाई हमने जो home made incubator बनाया ये यार बहुत ज़्यादा सिंपल है, बहुत इजी है, आप लोग इजीली भाई अपने घर के अंदर बना सकते हैं। और इसमें लगा क्या है, बिल्कुल भी कुछ भी नहीं लगा, सिर्फ एक ये कंट्रोलर आपने मार्केट से ख़रीदना है, एक बल्ब होल्डर, वायरिंग थोड़ी सी, और उसके बाद एक ये बाल्टी। तो मतलब बहुत कम यार, आपका 1000 से भी कम बजट बनने वाला है और ये इजीली आप अपने घर पे incubator बना सकते हो। और कंट्रोलर देख रहे हैं अंदर तक सारा पड़ा है, तो अब उसके अंदर वहाँ पर हमने काफ़ी सारे अपने सारे के सारे एग्स रख देने हैं जो हमारी असील मुर्गी ने भी देना शुरू किए हैं और एक डक का भी है और देसी मुर्गियों का भी है। तो अब जल्दी जल्दी से सारे के सारे अंडे भाई incubator में रखते हैं और इसको फिर चला भी देते हैं। माशाल्लाह से काफ़ी सारे हमारे पास अंडे भी हैं। ये 7 अंडे असील मुर्गी के हैं, ये एक चुटकू जलेबी का है और कुछ हमारे पास देसी अंडे हैं। तो इनके ऊपर बस नाम वगैरह लिखते हैं और जल्दी जल्दी से incubator के अंदर रखते हैं और फिर incubator को चला भी देते हैं। यहाँ पर भाई सारे के सारे अल्हम्दुलिल्लाह अंडे रख दिए हैं और असील मुर्गियों पर असील ए लिख दिया है और डक के अंडे पर डी लिख दिया है और गोल्डन मिसरी जो हमारे पास देसी मुर्गियाँ उनके ऊपर भाई एम लिख दिया है, एम से मिसरी, और बाकी सब पर डेट भी डाल दिया है। और अब इसके अंदर पानी रखते हैं, इसको एक साइड पर रखते हैं और अपना incubator को चला देते हैं। यहाँ पर ये पानी भी रख दिया है और बस बिस्मिल्लाह पढ़ के incubator को शुरू करते हैं। 3 2 1 और माशाल्लाह से भाई हमारा incubator अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक चल रहा है। और यहाँ पर ये सिर्फ नंबरिंग भाई कैमरे की वजह से ऐसे होता है, कैमरा रिकॉर्डिंग में ये जल्दी से ऐसे लाइट नहीं आती। तो वैसे टेम्परेचर जो इसका 27 तक जा चुका है और ये जब जाएगा 37 तक ये बंद हो जाएगा और 30 पर आएगा या 37 पर आएगा, 37.5 पर इस तरह बंद होता है। मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह भाई माशाल्लाह से हमारा incubator चलना शुरू हो गया है, अंडे इसके अंदर हैं और अल्हम्दुलिल्लाह भाई अब आपने बस दुआ करनी है कि incubator हमारा चल चुका है और सारे के सारे अंडों में से बच्चे भी निकल आए। तो ये यहाँ पर 37 पे हो चुका है और ये 37.5 पर जब जाएगा, 37.5 पर जब ये जाएगा तो ये भाई बंद हो जाएगा। अभी देखना, और ये लाइट ऑफ हो गई। और अब ये जब दोबारा 37 पर आएगा ये फिर से लाइट ऑन हो जाएगी। तो इसका मतलब भाई अल्हम्दुलिल्लाह हमारा incubator भाई बिल्कुल ठीक चल रहा है, काम कर रहा है। बस इंशाल्लाह भाई अब आप लोगों ने दुआ करनी है और 21 दिन बाद फिर इंशाल्लाह हमारे सारे के सारे मुर्गी के अंडों में से बच्चे निकल आएंगे।
तो भाई फाइनली यार हमने incubator बना लिया है और हमारी मुर्गी ने काफ़ी सारे अंडे दे दिए थे। ऐसे वो पड़े पड़े ख़राब हो जाते, अगर ये हमारी मुर्गी पिछली दफ़ा की तरह कुड़क ना होती तो इस दफ़ा भी भाई ये सारे के सारे अंडे ख़राब हो जाते। तो मैंने भाई जल्दी जल्दी पहले टाइम में incubator बना लिया और चला भी दिया है। आप लोगों ने दुआ करनी है कि सारे के सारे अंडों में से भाई बच्चे भी निकल आए। तो आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक लाजमी करना है और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी से कर लेना। मिलेंगे कल एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।